हेलो हेलो ये जो पबलिक है ये सब जानती है पबलिक है ये बाबू ये पबलिक है पबलिक MCD में इस बार मुद्दे कई है लेकिन जनता उनी को वोट देगी जो इन मुद्दों को समझेगा और लोगों की समस्याओं को सुलजाएगा इसी को जानने के लिए मैं आप पहुची हूँ पटेल नगर विधान सभा के बलजीत नगर वोट नमबर 88 में यहाँ आज लोगों से जानेंगे कि यहाँ के लोगों की क्या समस्याओं है और किन को वो इस बार वोट दे सकते हैं तो यही है कि देखते हैं रोड ठाट टूटा पड़ा है और जो अब बात है इसमें सीवर वेगरा सीवर ने डला है पानी टैम से नहीं आता है जो पानी आता है वो भी गंदा पानी आता है बहुत परिशान है बार साथ में यह बादी भर जाता है पूरा निकलना मुस्किल हो सारा सडक पे डाला जाता है स्की वघे स승 कैया है कि जतनी गाड़ियां महां से उड़ती है वर डे-स पाटिकल बहुत जब ज्यादा डेस पाटिकल है पॉलुशन है और शादीपुर तो इतना बदनाम हो चुगा है कि पॉलुशन में नंबर बन रहता है हमीशा और एंसीडी वाले अभी गाड़ी आती हैं कच्रेगी लेकिन रुकती नहीं है पास्ता को लगाओ इटालियन दडगा स्मित ऑंड जोन्स पास्ता मसाला वेरी वेरी टेस्टी तो इसलिए कुछ ज़्याद है एक क्षपाई है वहां पर कुड़ा की अच्छा पर यह चुनाव होने के बाद में फिर वैसे ही हो जायगा जैस offenses पहले कैसा था ओलाब यह आने में कहाहीा जाने की सुटा हुआ पहले हो जाया जाया तो पहले यह प्रहले सर क्या समस्या आपको लगती हैं मेडम समस्याओं को अमार है यहां पर रोड आधी बनी एक साल पहले आधी रोड छोड़ दी गई आज तक वो रोड नी बन पाई शिवर लाइन जाम रहती है अर्समें पानी बैता रहता है अभी भी आद वेख लिए सारा गीला पड़ा इसके बाद आगे 88 नबर आजेगा अब थोटे से टुकड़े को कौन काम करेगा जीतने के बाद पहली बात तो यहां पर कोई आता नहीं है यह रोड देख लो क्या आला है पान साल से ऐसी पड़ा हुआ है जब कोई जिसको जुरूर दोती है तब आते हैं अपना थोड़ा काम वाले आते हैं गाड़ियां आते हैं कुड़े की गाड़ियां ले गए खाली जा रही है कभी भर के जा रही है काम के तरिके से हो ही नहीं रहा जैसे होना चाहिए कोई भी पार्टी आजा है सब अपनी कुर्सी को बैठते हैं पबलिक की कोई नहीं सुनता कोई नहीं सु पुरा हाल है अब इनोंने बिजली का फिरी कर रहा करें जो मैसेज करेगा उसका मिलेगा उसका नहीं मिलेगा अब उनपर्ड लोग है वो क्या करेंगे इसमें सीवर तो लगा दिये मगर गली पकी नहीं कर रहें बजुर्ग लोग हैं दक्के खाते फिर रहें तीन चार दभा तो गिर गे बजुर्ग लोग यहां कोई सुनाई आहोई नहीं यह केजरी वाल जी वहां बैठे बैठे करके रहें जब हमारी उसने ख़बर ही नहीं ल सब्सक्राइब को आखने लोगों के मन में हजार सवाल है कि इन समस्याओं को कौन दूर करने वाला है बलजीत्नगर के लोग चाहते हैं कि जो भी प्रत्याशी जीत कराए वो इन समस्याओं से उन्हें निजात दिलाए सबसे पहले तो साफसफाई का ध्यान रखे चुकि MCD में इस वार का सबसे बड़ा मुद्दा कचड़ा बन गया है तो ऐसे में देखना दिल्चस्प होगा कि बलजीत नगर की जनता किसको चुनती है कैमरा परसन प्रवीन के साथ शुतिका दिल्ली इंडिया टीवी